प्रैधार मंद्री नेतन्याहू के मन में क्या है ये अभी पूरी दुनिया समझ नहीं पा रही है। दरसल हमास की पूरी लिडर्शिप खत्म करने के बाद इस्राइल अब हिजबुल्ला का खात्मा करने जा रहा है। हसन नसरला की मौत के 32 दिन बाद हिजबुल्ला के नए चीफ का इलान किया गया। डिप्टी लिडर नईम कासिम को संगठन की जिम्मधारी स्वापी गई। ताजपोशी के बाद ही नईम कासिम ने नेतन्याहू को ललकारते हुए कहा कि हमने नेतन्याहू के घर पर हमला किया था। इस हमले में वो बच गये लेकिन जादा दिन नहीं बचेंगे। शायद कोई इस्राइली ही नेतन्याहू की खत्या करेगा। नईम कासिन अब तक हिजबुल्ला में नमबर दो की पोजिशन पर था। नसुरल्ला की मौत के बाद कासिम नहीं लेबनान की जनता को संबोधित किया था। आपको बता दे कि परशिम एशिया में इसराइल ने ऐसा बारूदिक कहटाया है जिसमें एक ही करके उसके दुश्मन धेर होते जा रहे हैं। ये परशिम एशिया में वो मौत वाली कुरसी है जिस पर बैटे ही इसराइल उसका काम तमाम कर देता है। और इसकी टाइम लाइन काफी चौकाती है। परशिम एशिया में मौत वाली कुरसी अब तक कई लोगों को खा गई है। यहां मौत की कुरसी का मतलब आपको बता दे कि इसराइल के दुश्मन संगट्टों के शिर्सपद वाली कुरसी है। आपको बता दे कि इसराइल ने 11 जुलाई को खमास के चीफ इसमाईल हानिया को मौत के घाट उतार दिया था इसमाईल नहीं 7 अक्टूबर 2023 को इसराइल में खमला किया था जिसमें 12 सो से जादा बेगुना हमारे गए थे इसके बाद याहिया सिन्वार को नया चीफ बनाया गया था वो इस मौत वाली करसी पर बैठा लेकिन ज्यादा दिन तक नहीं बस सका सोल आक्टूबर को इसराइल ने राफा में सिन्वार को ठेर कर दिया वहीं मौत वाली करसी हिस्बूल्ला का भी काल बन रही है सबसे पहले 27 सब्टमबर को असराइल ने लेबनान के बेरूत में एर श्ट्राइक करकी हिस्बलाँ चीफ हसन नसुला को ठेर कर दिया नसुला की मौत पर पूरे अरान में मातम रहा नसुला की मौत के बाद इसके करीबी हाशिम साफिεια दीन को नसुला का उत्रादिकारी माना जा रहा था लेकिन कुछ दिनों के अंदर ही इसुलार नसुला की मौत के बाद नाईम कासिम ने 5 अक्टुبر को बेरूत छोड़ दिया था उसे इरान के विदेश मंतरी के विमान से ले जाया गया था मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक इरान के निताओं ने इसराइल के खमले के डर्ट से कासिम को इरान बढ़ाया था इस बिच इसराइल ने सीधे इरान को भी धम की देड़ा लिया इसराइल के साइने प्रमुख जनरल हर्जी हलेवी ने कहा अगर इरान ने इसराइल पर एक और मिसाइल हमला करने की खलती की तो इरान को इसकी बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी हमें अच्छी तरह से पता है कि इरान तक कैसे पहुँच रहा है इस बार हम ऐसा खमला करेंगे जैसा अब तक नहीं किया है इसराईल ने चार दिन पहले इरान पर सबसे बड़ा एर अटेक किया था सेटलाइट तस्वीरों से दावा किया जा रहा है कि इसराइल ने इरान के न्यूकिलिय ठीकानों पर हमला किया था खबर ये भी है कि इसराइल के खमलों में इरान को रूस से मिले S-301 डिफेंस सिस्टम को भी नुकसान पहुचाए गया ये दावा वाल एश्टिट जेनरल ने अपनी एक रिपोर्ट में किया है इरान के पास रूस से मिले 4S-300 डिफेंस सिस्टम है जिन मेंसे एक को इस साल की शुरुवात में इसराइल ने बरबाद कर दिया था नए दावे के मुदाविक इरान का एक और डिफेंस सिस्टम बरबाद हो गया है SME इसराइल इरान की कमजोर एक डिफेंस का फायदा उठाते भी जल्दी एक और बड़ा आटेक कर सकता है कि इस भरूसे के लिए बहुत धनिवाद